Dear students, आज नंबर topics episode आ गया है। अच्छा, कल संडे है, कल topics नहीं आएगा, लेकिन संडे को एक 50 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट आएगा। दूसरी बात, बहुत सारे स्टूडेंट्स इंग्लिश के लिए कह रहे हैं, तो सारी बुक्स जो भी हमने सजेस्ट किया है ये इंग्लिश वर्जन में भी उपलब्ध है, तो जो हिंदी में हम दे रहे हैं उसी को आप सीधे इंग्लिश में भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। क्योंकि सिमिलर बुक अगर इंग्लिश एडिशन होगा तो सिमिलर topics आपका मिल जाएगा, या आपके पास जो भी बुक है आप इंग्लिश एडिशन के रखिए और topics को मैच कर लीजिए। ये अभी हम आपको बताते हुए भी चलेंगे। दूसरी बात, ये पूरा कोर्स आपका तीन से साढ़े तीन महीने चलेगा और जो बुक्स हमने आपको सजेस्ट किया है इस बुक को आप फॉलो करते हुए आगे की तैयारी को इसी तरह से लेकर चलते हैं तो एग्जामिनेशन आपका डेफिनेटली निकलेगा। लेकिन डिफिकल्ट ये होता है कि कंटिन्यूटी या मोमेंटम को बनाकर रखना ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि हम काफी समय देकर काफी मेहनत करके आप सभी तक ये सब पहुंचा रहे हैं। बहुत सारे लोग इकोनॉमी के लिए कह रहे थे कि अर्थशास्त्र के लिए कोई बुक बताइए या उसे भी चलाइए। क्योंकि हम bpsc सेंट्रिक ये पूरा कोर्स लेकर चल रहे हैं तो यूपीएससी के लिए तो रमेश सिंह बहुत अच्छी आती है इकोनॉमी में, लेकिन वो बहुत टफ और मोटी बुक है। उसके बाद नितिन सिंघानिया की एक अच्छी बुक आती है इकोनॉमी में, लेकिन वो भी मोटी है, कई लोग समझ नहीं पाएंगे। तो हम आपको एकदम आसान रास्ता बता रहे हैं। पीडी का, प्रतियोगिता दर्पण का, अर्थव्यवस्था का, इंग्लिश हिंदी दोनों में आता है, अतिरिक्तांक स्पेशल इशू वो बहुत अच्छा होता है। हम इकोनॉमी में भी करंट अफेयर्स के थ्रू जो प्रतियोगिता दर्पण लेकर चलेंगे उसका इकोनॉमी और दूसरे भी करंट अफेयर्स के सोर्सेज से हम इकोनॉमी को भी लेकर चलेंगे। देखिए, एग्जामिनेशन को अगर निकालना है तो हमने वो चीज स्टार्ट ले लिया है कि इसे अगर आपने अच्छे से फॉलो किया हार्डकोर की तरह तो डेफिनेटली आपका रिजल्ट निकलेगा। ये आने वाले समय में आपको वन बाय वन एपिसोड्स के थ्रू समझ में भी आने लगेगा। साथ ही दो topics इससे पहले आ चुका है। आप जानना चाहेंगे कि इन दो topics में कुल अगर प्रश्नों की बात करें, पिछला exam जो 30 सितंबर को हुआ 69 bpsc का 2023 में 30 सितंबर को, अगर उस एग्जामिनेशन में आप बैठे होते तो इन दो topics से कितने क्वेश्चंस बनाते? तो तीन क्वेश्चंस आप बनाते और तीनों ही हिस्ट्री के थे। आइए देख लेते हैं कि जो दो topics हम लोगों ने किया उससे जो तीन क्वेश्चंस आए, तीनों हिस्ट्री से आए, कौन कौन से थे ये आप देख के समझ सकते हैं। आइए, ये हम 69th के bpsc का जो 30 सितंबर 2023 को हुआ था उसके क्वेश्चन दिखा रहे हैं जो नए पैटर्न पे हुआ था। पहला क्वेश्चन देखिए 1857 पे आ गया। हम लोगों ने बिहार का 1857 लिया है, राष्ट्रीय आंदोलन कर रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन पहला टॉपिक था। अगर उसे आपने अच्छे से समझकर पढ़ा होगा और देख लीजिए प्रश्न कैसे पढ़ना है ये भी आपको पता चलेगा। ये क्वेश्चन आया 1857 से, हम लोगों ने बिहार स्पेशल में 1857 लिया था। अगर उसे आपने अच्छे से पढ़ा है तो इसका आंसर आप बिल्कुल आसानी से इत्मीनान से बना सकते थे। उसके बाद देखिए स्रोत, हम लोग प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत लेकर चल रहे हैं। इससे दो क्वेश्चन आए थे पिछले एग्जामिनेशन में। देखिए वेनसांग फाहियान वाला आ गया, आप अपने बुक में क्रॉन में जाकर देख सकते हैं। और दूसरा कामंदक का नीतिसार वो आ गया।
चूंकि दूसरे दिन के टॉपिक में उसमें आप देखेंगे संस्कृत के कुछ महत्वपूर्ण बुक्स का बॉक्स बनाकर बहुत सारा फैक्ट्स दिया हुआ है, उसमें कामंदक का नीति सार आपको दिखाई देगा। तो 3 क्वेश्चंस हो गए। तो ये तो 2 दिन के topics का एनालिसिस था। मेरा मानना है कि जो बुक्स आप पढ़ रहे हैं, जिस तरह के रूटीन को आप फॉलो कर रहे हैं, ये आपने 3-4 महीने भी कर लिया, इसे संभाल लिया, तो आपकी शानदार तैयारी भरोसे के साथ कंप्लीट होगी। हाँ, इस बात का ध्यान रखिएगा कि रूटीन रहिएगा, कंटिन्यू रहिएगा और अपना बेस्ट समय निकालिए, क्योंकि अगर रिजल्ट लेना है तो मेहनत तो करना होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपके पास काफी समय है। तो बहुत सारी शुभकामनाएं, मेहनत करते रहिए, डेली कुछ topics को पढ़िए, समझिए। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि किस तरह से इसे नोट करें, तो नोट करने में आपका काफी समय जाएगा। अगर स्टडी आवर आपका अधिक है तो आप इसे नोट भी कर सकते हैं, लेकिन नोट करने में काफी समय लग जाता है। तो अच्छा तो यह होगा कि आप रेड पेन रखिए और बुक्स में ही अंडरलाइन करके पढ़िए, उससे आपको रिवीजन करने में भी हेल्प मिलेगा। तो नोट करने से ज्यादा बेटर है बुक्स में ही अंडरलाइन करके पढ़ना, इससे आपका टाइम बचेगा। और फिर जब आप रिवाइज करेंगे, किताबों को उल्टे पलटेंगे, तो आपका रिमाइंडर होगा, आपको याद भी रहेगा। तो बहुत सारी शुभकामनाएं, best of luck, take care.